डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं बिहार बीपीएससी टीचर थ्री वैकेंसी को लेकर। फ्रेंड फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे, जैसा कि फ्रेंड मैंने आपको सभी को बता दिया था फ्रेंड कि 10 फरवरी से आपका ऑनलाइन फ्रेंड स्टार्ट होने वाला है और लास्ट डेट आपका फ्रेंड जो कि तेईस फरवरी तक रखा गया है। तो चलिए फ्रेंड बात करते हैं कैसे फ्रेंड आप लोग जो कि बीपीएससी थ्री का जो कि फॉर्म फिलअप करेंगे। जितने भी कैंडिडेट बीपीएससी थ्री के लिए वेट कर रहे थे, फाइनली डेट आ चुका है और ऑनलाइन शुरू हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड बात करते हैं। आपको फ्रेंड फॉर्म भरने के लिए ऑफिशियली वेबसाइट पर फ्रेंड आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, या फिर आप B P S C dot B I H dot N I C dot in Google में सर्च करेंगे, सिंपली आप इस तरह से वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है अप्लाई ऑनलाइन का, सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। इस तरह से ओके कर देंगे तो आपको फ्रेंड यहाँ पे वेबसाइट पे लेके आ जाता है, रीडायरेक्ट कर दिया जाता है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और यहीं पे फ्रेंड आपको एडवर्टाइजमेंट का भी ऑप्शन देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है साइड में, और अप्लाई ऑनलाइन का भी ऑप्शन आपको यहीं पे साइड में देखने के लिए मिल जाता है। तो फॉर्म भरने के लिए फ्रेंड आपको यहीं पे ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक कर लेना है। यहाँ से एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन को लेकर के आप डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दिया है, या फिर आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से भी इसका नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं आप। जैसे फ्रेंड ऑफिशियली वेबसाइट पे फ्रेंड आ जाते हैं, यहाँ से आप अपना सिंपली रजिस्ट्रेशन करना होता है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। इस तरह से देख सकते हैं, आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो नीचे आ जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इस तरह से आपके सामने रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल के फ्रेंड आ जाता है। तो आपको फ्रेंड ध्यान से समझना है और अच्छी तरह से समझना है कि कैसे फ्रेंड आपको फॉर्म को भरना है बिना किसी गलती के, बिना किसी मिस्टेक के। नहीं तो फ्रेंड अगर आप लोग गलती कर देते हैं तो फिर रजिस्ट्रेशन कैंसिल करते समय आपका पैसा भी जो कि रिटर्न नहीं आता है। तो आपको ध्यान रखना है और अच्छी तरह से फॉर्म को भरना है फ्रेंड। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पे वेबसाइट पे आ जाते हैं, इसके बाद यहाँ से फ्रेंड कैंडिडेट का फर्स्ट नाम फिल करना होता है, कैंडिडेट का मिडिल नाम फिल करना होता है, कैंडिडेट का लास्ट नेम, जो भी फ्रेंड आपके डॉक्यूमेंट्स में नाम है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे फर्स्ट नाम, जैसे अगर आपका राजू है तो फर्स्ट में राजू लिखेंगे, अगर आप कुमार लगाते हैं तो सेकेंड में कुमार लगाएंगे मिडिल नाम में। अगर आप राजू कुमार शर्मा लिखते हैं तो यहाँ पे फ्रेंड आपको क्या करना है कि राजू कुमार आपको लास्ट में शर्मा लगाना है, या फिर सिंपली अगर आप राजू कुमार लिखते हैं तो आपको मिडिल को फ्रेंड छोड़ देना है, मिडिल में आपको कुछ नहीं फिलना है, फर्स्ट में आप राजू लिख देंगे, लास्ट में आपको जो कि शर्मा लगाना है। तो इस तरह से आप राजू शर्मा या राजू कुमार जो भी आप लगाते हैं तो इस तरह से आप लगा सकते हैं, या फिर राजू कुमार शर्मा लगाते हैं तो आप सिंपली यहाँ पे राजू कुमार शर्मा लिखेंगे। तो अच्छी तरह से फ्रेंड आप समझ जाइए कि कैसे आपको नाम को फिल करना है। यहाँ पे आपको तीनों कॉलम को अच्छी तरह से भरना है, अगर आपका दो कॉलम में आता है तो दो कॉलम में फिल करना है। उसके बाद फ्रेंड कैंडिडेट का यहाँ से फादर्स का नाम फिल करेंगे, पूरा नाम फ्रेंड इसमें फिल करना है। अगर कोई फीमेल कैंडिडेट का फॉर्म भरना है, अगर वो शादीशुदा है तो उसका हस्बैंड का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं या फिर छोड़ देंगे अगर आप नहीं देना चाहते तो। उसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट का मदर्स का नाम फिल करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड आइडेंटिटी टाइप में फ्रेंड आपको आधार कार्ड सिलेक्टेड रहता है ऑलरेडी, यहाँ पे आधार नंबर देना है, अपलोड करना है, 100 केबी से कम फाइल का साइज रखेंगे, पीडीएफ फाइल में बनाएंगे और यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अगर फ्रेंड आप यहाँ पे आधार कार्ड की जगह पैन कार्ड को सिलेक्ट करते हैं तो आपको फ्रेंड यहाँ पे एक नोटिस में बताया जाता है, अगर आप जो कि आधार कार्ड को छोड़ के दूसरा कोई भी अगर आईडी देते हैं तो उसमें फ्रेंड आपका दो सौ रुपये चार्ज एक्स्ट्रा होता है। जैसे फॉर्म का अगर चार्ज आपको दो सौ रुपये लग रहा है और यहाँ पे आईडी आप पैन कार्ड चूज करते हैं आधार कार्ड को छोड़ के, तो आपका फ्रेंड यहाँ पे दो सौ और प्लस हो जाएगा, यानी कि आपका चार सौ रुपये फ्रेंड इसमें कटेगा फॉर्म चार्ज में। तो इसलिए देख सकते हैं अगर ड्राइविंग लाइसेंस भी चूज करेंगे तो सेम बताया जाता है, या तो सिंपली आप यहाँ पे आधार कार्ड चूज करेंगे और यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज आपको नहीं देना है। तो आप अपना यहाँ पे friend simply Aadhaar number type करेंगे, अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड पूछा जाता है कि आप इंडियन सिटीजन है, सिंपली आपको यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे फ्रेंड यस कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से पूछा जाता है कि आप परमानेंट जो कि बिहार के निवासी हैं, तो सिंपली फ्रेंड आपका यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे जो कि आपको यस कर देना है, आप बिहार के निवासी हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको रेसिडेंटल सर्टिफिकेट नंबर बताना है, आपका डिटेल्स जो होता है वो बताना है। सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे फिल करेंगे, जो भी फ्रेंड आपका इस तरह से बी आर सी करके होगा स्लैश दो हज़ार तेईस चौबीस या जिस साल आपने बनवाया है वो साल का होगा। यहाँ पे नंबर आपको लिख देना है, किस डेट में फ्रेंड बना है, आपकी जो कि रेसिडेंटियल सर्टिफिकेट जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसमें आपका लिखा हुआ होगा, उसको यहाँ से फ्रेंड साल आगे पीछे करके देख लेंगे और अच्छी तरह से फिल करेंगे और यहाँ पे अपलोड करेंगे। 100 केबी से कम साइज रखेंगे, पीडीएफ फाइल में यहाँ पे फ्रेंड अपलोड करेंगे। अपलोड करेंगे फ्रेंड। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको रिजर्व कैटेगरी बताना होता है, क्या आप जनरल से अगर आप नहीं आते, जैसे आप बिहार के निवासी तो आपका फ्रेंड जनरल नहीं होगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे फ्रेंड जो कि रिजर्व कैटेगरी देखने के लिए मिलता है, यहाँ पे आपको यस करना है। यस करते फ्रेंड आपको यहाँ पे ऑप्शन खुल के आ जाता है कि आपका जैसे ई डब्ल्यू एस आते हैं, एस सी आते हैं, एस टी आते हैं या ई बी सी या बी सी आते हैं, जो भी आप आते हैं यहाँ पे उस पर टिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन खुल के आएगा। अगर आप बी सी कैटेगरी से आते हैं तो आपको एनसीएल सर्टिफिकेट लगाना है, या फिर ईबीसी से आते हैं तो भी आपको यहाँ पे एनसीएल सर्टिफिकेट लगाना है, ईडब्ल्यूएस आते हैं तो आपको यहाँ पे फ्रेंड ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगाना है। तो फ्रेंड आप सब जो कैटेगरी से आते हैं आपको पता होगा कि आपके कैटेगरी में ये सर्टिफिकेट बनता है, तो आपको ब्लॉक से या जो भी आपके अनुमंडल से होता है डिस्ट्रिक्ट लेवल से, तीनों में से कहीं से भी आप बनवा के यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए अगर आप ईबीसी वाले कैंडिडेट या बीसी वाले हैं, यहाँ पे बीसी पे टिक किए, यहाँ पे फ्रेंड एनसीएल डिटेल्स में क्या देना है कि आपका एनसीएल का जो भी फ्रेंड आपका सर्टिफिकेट नंबर होता है, इस तरह से एनसीएल आपका सीओ स्लैश दो हज़ार चौबीस तेईस होगा, उस तरह से यहाँ पे आपको पूरा नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे डेट बताना है जो आपके एनसीएल में लिखा होगा किस डेट में आपका बना है, वो आप यहाँ पे इस तरह से डेट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप जो कि ओके करेंगे आपका यहाँ पे डेट आ जाएगा, इस तरह से बता देंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे बताना होता है एक सर्टिफिकेट इशू बाय सर्टिफिकेट जो आपका फ्रेंड बना है वो कहाँ से आपने बनवाया, तो जैसे आपका बिहार के निवास है तो आपने बिहार से बनवाया होगा, तो यहाँ पे बिहार टिक करना है। अगर अदर कोई स्टेट से बनाए तो यहाँ पे अदर पे टिक करेंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, तो आपको ध्यान में रखना है। सिंपली आप यहाँ पे बिहार पे टिक करेंगे और एनसीएल को अपलोड करेंगे। जैसे आपका जो कि साइज जो है 100 से कम रखना है केबी में और पीडीएफ फाइल में फ्रेंड अपलोड, सभी डॉक्यूमेंट्स को फ्रेंड 100 केबी से कम रखना है, पीडीएफ फाइल में अपलोड करेंगे अच्छी तरह से। या फिर वहीं पे फ्रेंड अगर आप एस सी एस टी आते हैं तो सिंपली यहाँ पे एस सी एस टी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको फ्रेंड यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होता है। आपको यहाँ से फ्रेंड अपना जाति बताना होता है, जो भी आपका जाति होता है, जैसे आप अगर आप ओबीसी बीसी भी आते हैं तो उसमें भी आपको यहाँ पे जाति बताना होता है। देख सकते हैं आपको यहाँ पे इस तरह से जाति आपका देखने के लिए मिल जाएगा। आप जिस भी जाति से आते हैं, सोनार या किसी भी तरह का देख सकते हैं, आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो आप अपना सिंपली अगर ईडब्ल्यूएस में है तो उसमें भी आपको यहाँ पे जाति देखने के लिए मिलता है कि आप क्या जाति से आते हैं, या फिर एस सी एस टी में से आते हैं तो उसमें भी आपको यहाँ पे जाति देखने के लिए मिल जाता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी जाति से आते हैं वो आप एग्जाम्पल पे इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का नंबर बताएंगे, जो भी फ्रेंड आपका इस तरह से बी सी सी करके होगा, अपना नंबर बताएंगे, डेट बताएंगे, फिर यहाँ पे आपको अपलोड करना है सिंपली अच्छी तरह से। तो इसको फ्रेंड अच्छे से फिल करना है, अच्छे से समझना है। अगर फिर वहीं पे अगर जो बिहार के कैंडिडेट नहीं है, अदर स्टेट वाले कैंडिडेट है, तो यहाँ पे जैसे आपका पूछा जाता है कि आप बिहार के निवासी हैं, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, नो करेंगे। आपका फ्रेंड यहाँ पे नो करते ही देख सकते हैं आपका फ्रेंड जो कि रिजर्व कैटेगरी में नो हो जाता है, इसमें आप यस करेंगे ये नहीं होगा। और आपका ये ना ही यहाँ पे E W S, S C, S T, B C या बी सी, इनमें से किसी में भी आप टिक नहीं कर पाएंगे। तो आप फ्रेंड जनरल से आ जाते हैं। अगर आप यहाँ पे जो कि रिजर्व कैटेगरी जैसे आप बिहार का करते हैं तो आप यहाँ पे नो करेंगे तो आप यहाँ पे जो कि जनरल से फिर अप्लाई होंगे, उसके बाद का फिर सेम कंटिन्यू आपको यहाँ पे करना है फ्रेंड। तो आपको ध्यान से अच्छी तरह से फॉर्म को भरना है। सिंपली फ्रेंड बिहार के हैं तो यहाँ पे यस कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी पे यस कर देना है। इस तरह से आपको कैटेगरी मिल जाएगा। यहाँ से अपना डिटेल्स अपलोड करेंगे, सेम तरीके से कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड आपको मैरिड स्टेटस बताना है, आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं, तो जो भी है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रीडम फाइटर के अगर आप ग्रैंड डॉटर अगर आते हैं इसमें फ्रीडम फाइटर के अंदर से, तो आप सिंपली यहाँ पे यस करेंगे, नहीं आते तो नो पे क्लिक करेंगे। पीडब्ल्यूडी आते हैं अगर फोर्टी परसेंट से डिसेबिलिटी अगर आप आते हो तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो नो पे सिंपली आप रहने देंगे यहाँ पे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको जेंडर बता देना है, मेल फीमेल किसका आप अप्लाई कर रहे हैं, तो वो यहाँ से आपको फ्रेंड इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट कर लेंगे फ्रेंड। उसके बाद आपको यहाँ से फ्रेंड जो कि यहाँ पे फ्रेंड एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है फ्रेंड यहाँ पे कंसर्न का। सिंपली फ्रेंड आपको इसमें क्या करना है कि यस करना होता है। यहाँ पे फ्रेंड बताया गया कि S C S T disable female candidate अगर आप आते हैं, जो आप फीस में फ्रेंड आपको छूट चाहिए तो आपको सिंपली यहाँ पे फ्रेंड यस कर दें। अगर आप यहाँ पे नो करते हैं, अगर आप S C S T female भी आते हैं तो भी फ्रेंड आपको जनरल वाला ही फीस यहाँ पे देना पड़ जाएगा नो करने के भी। तो आपको फ्रेंड इसको याद रखना है कि इस वाले ऑप्शन को सिंपली आपको यहाँ पे यस पे ही क्लिक करना है। जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है S C S T disable person और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं है तो नो पे क्लिक कर देंगे सिंपली आप। ज्यादातर केस में फ्रेंड नो नहीं होंगे, अगर होंगे तो आप यहाँ पे जो कि उसका डिटेल्स बताएंगे, जो भी है उसका सर्टिफिकेट इशू डेट सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे, नहीं तो सिंपली छोड़ देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि पंचायत राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अगर नियुक्त एवं कार्य शिक्षक का डिटेल्स फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना होता है। जो भी फ्रेंड वैसे कैंडिडेट हैं जो पंचायती राज में एवं अभी प्रेजेंट टाइम में कार्य शिक्षक हैं, जो टीचर अभी जॉब कर रहे हैं, अगर वो कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म कर भरते हैं, क्योंकि ऐसे भी बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि अपना पोस्ट बढ़ाने के लिए जो कि जिसे बीपीएससी में डाल देते हैं, जो पंचायत लेवल में टीचर होते हैं, तो वो लोग भी यहाँ पे फॉर्म भरते हैं। अगर आप उनमें से हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको यस करके बताना है। उसके बाद उसका डिजिग्नेशन बताएंगे, आपका इंटर स्कूल स्कूल का ऑफिस कहाँ है वो बताएंगे, आपका जो भी ब्लॉक आता है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट बताएंगे किस डिस्ट्रिक्ट में है, उसका जो भी फ्रेंड आपका नियुक्त प्रमाण पत्र का जो सर्टिफिकेट नंबर होता है वो आपको यहाँ पे बताना है, कब आपका ज्वाइनिंग हुआ था, इशू डेट यानी कि वो बताना है। उसके बाद आप उसको अपलोड करना है फ्रेंड, पंचायती राज का जो भी आपका नियुक्त शिक्षक सर्टिफिकेट होते होता है आपका, वो यहाँ पे अपलोड करना होता है एक सौ के बी से कम पीडीएफ फाइल में। अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से फ्रेंड आपको जो डिटेल्स फिल करना है फ्रेंड इसको अच्छे से और समझना है कि आपका जो फ्रेंड अपनी प्रशिक्षणिक योग्यता है उसका फ्रेंड डिटेल्स यहाँ पे देना है, यानी कि आप जो भी बी एड डी एल एड जो भी कर रहे हैं फ्रेंड, आप किस क्वालिफिकेशन के आधार पर ये फॉर्म भरना चाहते थे, इसको फ्रेंड यहाँ पे फिलअप करना है।
जैसे फ्रेंड आप यहाँ पे देख लीजिए कि अगर आप बीएड किए हुए या फिर जो कि बीएड एलएड या फिर बीएलएड जैसे इनमें से आप कोई भी जो कि इस तरह से आप यहाँ पे किए हुए हैं तो आपको यहाँ पे ये वाले ऑप्शन को टिक करना है। जैसे आपको फ्रेंड मैं सीधे तरीके से समझाता हूँ कि अगर आपके पास बीएड की डिग्री है या फिर डिप्लोमा का डिग्री है, उस केस में आपको यहाँ पे इस फर्स्ट वाले जो बीएड का ऑप्शन है फ्रेंड आपको इसको टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन और देखने को मिलता है केवल कंप्यूटर विज्ञान। अगर जो वैसे कैंडिडेट हैं जो कंप्यूटर साइंस से अपना क्वालिफिकेशन उत्तीर्ण किए हैं, पढ़ाई कंप्लीट किए हुए हैं, जो कि केवल विज्ञान कंप्यूटर को लेकर के अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं कंप्यूटर वाले टीचर को लेकर के, तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को जो कि क्लिक करना है। या फिर अगर केवल संगीत विषय को लेकर के, जैसे म्यूजिक वगैरह होता है, जो संगीत को लेकर के भी आपको ऑनर्स किए हुए होते हैं, कोई पढ़ाई करता है संगीत को लेकर के, तो आपको उस इस वाले ऑप्शन को टिक करना है। या फिर आप केवल संगीत, ललित कला या इसे जैसे नृत्य जैसे आपने अगर कोई पढ़ाई कंप्लीट किया हुआ है तो उस केस में आपको इस वाले ऑप्शन को टिक करना है। या फिर केवल जो कि विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। लेकिन ज्यादातर केस में आपका फ्रेंड जो कि यही होगा, क्योंकि ये सब कंप्यूटर साइंस शायद ही कम कम स्टूडेंट होते हैं। तो आपको फ्रेंड ध्यान से समझना है, जो भी बी एड डी एल एड वाले जैसे भी कैंडिडेट हैं जो स्टेट पेपर या फिर आपका जो कि सी टी पेपर पास किए हुए वन टू, तो उस केस में आपको फ्रेंड अच्छे से समझना है। यहाँ पे आप टिक कर देंगे जो भी आपके यहाँ पे बी एड बी एल एड वाले ऑप्शन देखने के लिए यहाँ पे मिलता है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड आपको एक ऑप्शन देखने मिलता है दक्षता परीक्षा और आपके द्वारा जो कि उत्तीर्ण पात्रता परीक्षा, आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। जो 2000 पहले से पूर्व उत्तीर्ण है कार्य शिक्षक है तो उनके लिए फ्रेंड यहाँ पे जो कि केवल दक्षता परीक्षा का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। या फिर अगर आप जो कि दोनों के लिए एलिजिबल है तो आपको यहाँ पे जो कि पात्रता परीक्षा और दक्षता पर एवं जो पात्रता परीक्षा दोनों इस वाले ऑप्शन को टिक करना है। जैसे फ्रेंड मैंने यहाँ पे आपको शुरू में एक ऑप्शन के बारे में बताया इसके बारे में कि जो टीचर जो कि ऑलरेडी टीचर विभाग में जॉब कर रहे हैं, अगर वो इस ऑप्शन को यस करके यहाँ पे डिटेल्स फिल करते हैं तो उसको फिर यहाँ पे केवल दक्षता परीक्षा वाले ऑप्शन को टिक करना होता है। जैसे आप यहाँ पे इस तरह से टिक करेंगे, ओके करेंगे, तो यहाँ पे फ्रेंड आपको ऑप्शन खुल के आ जाता है कि आप किसके टीचर, जैसे एक से पाँच को लेकर के टीचर हैं तो इस वाले ऑप्शन को टिक करेंगे। अगर कक्षा छह से आठ के लिए है तो इसको टिक करेंगे और उसका यहाँ पे जो कि विवरण देंगे, उसका डिटेल्स यहाँ पे देंगे। लेकिन अगर आप बी एड डी एल एड वाले टीचर हैं तो सिंपली जैसे आपने यहाँ पे जो कि फर्स्ट वाले को टिक किया, ठीक है, आपको यहाँ पे फिर जो इस वाले ऑप्शन को टिक करना है, पात्रता परीक्षा दक्षता एवं पात्रता परीक्षा, इस पे टिक करेंगे और यहाँ पर आपको बीएड को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे फिर आप यहाँ पे इस पे क्लिक कर देते हैं पात्रता परीक्षा एवं दक्षता परीक्षा, तो आपको फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन खुल के आ जाता है कि आप फ्रेंड जो कि इनमें से क्या कंप्लीट किए। जैसे आप सी टी पेपर वन या B T paper one complete किया हुआ है जो एक से पाँच के लिए, अगर एक से पाँच के लिए आप टीचर के लिए फॉर्म भरते हैं तो आपको जो कि फ्रेंड इसमें आपका डीएलएड होना जरूरी है, क्योंकि बीएड वालों को फ्रेंड पहले ही हटा दिया गया, आप सभी को अच्छे से पता है। और जो इस बार भी नोटिफिकेशन में क्लियर कर दिया, बीएड वाले कैंडिडेट एक से पाँच को लेकर के फॉर्म नहीं भर सकते हैं, जो डीएलएड वाले हैं वही यहाँ पे भर सकते हैं। तो अगर आपका डीएलएड है और आपका सीटीएड पेपर वन या बीटीएड पेपर वन पास है तो आप जो है कि इस वाले ऑप्शन को टिक करके जो कि यहाँ पे जा सकते हैं। या फिर अगर आपने बीएड के बाद या फिर आपने बीएड के बाद जैसे CTET paper two, BTEd paper two pass किया जो कि छह से आठ को लेकर के टीचर है, तो अगर आपने ये कंप्लीट किया हुआ है तो आपको इस वाले ऑप्शन को टिक करना है, इसको फ्रेंड अनटिक कर देना है। अगर आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो जैसे आप जो है कि दोनों, जैसे आपने जो कि आपका जैसे डीएलएड के बाद आपने बीटीएड पेपर या सीटीएड पेपर वन या फिर बीटीएड पेपर टू आपने दोनों एलिजिबल किया हुआ, आपके पास दोनों डिग्री तो आप दोनों के लिए जा सकते हैं। तो इस केस में आप जो कि दोनों के लिए यहाँ पे फिल कर सकते हैं, देख सकते हो ऑप्शन खुल के आ जाता है फ्रेंड, यहाँ पे पेपर वन और पेपर टू का देखने के लिए मिल जाता है। अगर कोई एक के लिए है तो एक के लिए, या फिर ऐसे कैंडिडेट जो बिहार स्टेट पेपर वन पास है नौ से दस के लिए, और इसमें साथ में फ्रेंड आपको और एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है जो कि only for computer state paper S S T department class six to all subject, अगर ये पास आउट है तो इस केस में फ्रेंड आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को भी आप टिक करके जा सकते हैं। आपको फ्रेंड अच्छे से ध्यान से समझना है कि जो भी फ्रेंड आपके पास क्वालिफिकेशन है उसको फ्रेंड यहाँ पे सेलेक्ट करना है, और उसके बाद फ्रेंड आप जिस भी क्वालिफिकेशन के लिए एलिजिबल है उसको फ्रेंड यहाँ पे इस तरह से टिक कर देना है। अच्छी तरह से आपके पास जो क्वालिफिकेशन फ्रेंड उसके साथ आपको यहाँ पे फ्रेंड मिलान करना है, तो आपको फ्रेंड ध्यान में रखना है। जैसे फ्रेंड यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप जैसे अगर छह से आठ के लिए एलिजिबल है पेपर टू बी के बाद, तो सिंपली आप यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे, ये आपका आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन का डिटेल्स फिल करना होता है कि आपका जैसे भी सी टी पेपर पास है या फिर बी टी पेपर पास, उसका फ्रेंड यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर देना है, कब इशू हुआ है वो डेट आपको यहाँ पे देना है, और सर्टिफिकेट को फ्रेंड यहाँ पे अपलोड करना है एक सौ के बी से कम पीडीएफ फाइल में इजीली यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसका फ्रेंड ध्यान में रखना है कि अगर जो अपेयरिंग वाले कैंडिडेट हैं, जो जिसका अगर सी टी वगैरह अगर अपेयरिंग है या बी टी अपेयरिंग है तो वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपका जो कि रिजल्ट जैसे आपका पास हो चुके हैं और आपका नेट वाला अपने नेट से भी डाउनलोड करके मार्क्स सर्टिफिकेट रखा है तो वो भी लगा करके यहाँ पे फॉर्म को भरना आप कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड आपको ध्यान से समझना है कि जैसे मैंने यहाँ पे अभी जो है कि मैंने यहाँ पे बीएड और एक छः से आठ को लेकर के यहाँ पे मैंने अप्लाई किया हुआ है, देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बीएड वाले ऑप्शन को टिक किया। उसके बाद यहाँ पे सीटीएड पेपर टू या बीटीएड पेपर जो भी कैंडिडेट का पास है यहाँ पे टिक कर दिया। अगर डीएलएड वाले हैं तो आपको यहाँ पे टिक करने देना है, सिंपली फ्रेंड इसको अनटिक करना है। उसके बाद यहाँ से सीटीएड पेपर वन या टू को सिलेक्ट कर लेना है, या फिर अगर आपका बीटीएड है या फिर जो कि स्टेट है तो इसके अकॉर्डिंग फ्रेंड आपको यहाँ से जो भी फ्रेंड आपके पास क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से अच्छी तरह से आप सेलेक्ट करेंगे और क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड आपको सर्टिफिकेट इशू डेट अपलोड करना है। और यहाँ पे फ्रेंड आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है कि क्या आप इसमें से किस विद्यालय अध्यापक की अनिवार्य अर्हता रखते हैं फ्रेंड। तो आपको फ्रेंड यहाँ से मैं बता दूं आपको, आपको इसमें से फ्रेंड दोनों को टिक कर देना है। जैसे शिक्षा विभाग के लिए अध्यापक पद के लिए आवेदन देना चाहते हैं या कल्याण विभाग अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए अध्यापक के लिए जो कि आप आवेदन देना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे फ्रेंड दोनों टिक कर देना है, जिससे फ्रेंड आपको आगे चल के जो कि मल्टीपल ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इससे फ्रेंड आपको प्लस पॉइंट ही रहेगा, तो आपको अच्छी तरह से इसको फ्रेंड जो कि दोनों को टिक कर देना। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि लैंग्वेज पेपर वन का बताने का आपका लैंग्वेज क्या रहने वाला है, जो भी आपका फ्रेंड लैंग्वेज रखना चाहते हैं उर्दू, बांग्ला या हिंदी, वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। आप अपना यहाँ से फ्रेंड डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे फ्रेंड तो आपके पास कुछ और भी ऑप्शन यहाँ पे खुल के आने वाला है, दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ बताते हैं फ्रेंड तो आपका यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं पोस्ट अप्लाई फॉर का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है तो वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जैसे मैंने बीएड और सीटीएड पेपर टू के साथ मैं यहाँ पे जा रहा हूँ तो देख सकते हैं आपका फिर यहाँ पे जो कि क्लास सिक्स टू एट के लिए आप जो कि यहाँ पे एलिजिबल हो गए, तो सिंपली फ्रेंड आपको इसमें टिक कर देना और जो भी फ्रेंड यहाँ पे डिटेल्स दिख रहा है क्वालिफिकेशन को सिंपली इसको फ्रेंड देख लेना, ओके पे आप क्लिक कर देंगे।
उसके बाद फ्रेंड इसका यहाँ से आपको सब्जेक्ट बताना होता है कि आप इनमें से क्या उनसे सब्जेक्ट लेकर जाना चाहते हैं, जैसे अंग्रेजी, उर्दू, गणित एवं विज्ञान, संस्कृत या सामाजिक विज्ञान या हिंदी। तो आपको फ्रेंड ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से सिंपली फ्रेंड आप जो इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से एड्रेस बताना होता है, या फिर इनमें से फ्रेंड अगर आप कोई अगर मल्टीपल अगर पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो जैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ पे कोई और भी मल्टीपल के लिए एलिजिबल है तो आपको फ्रेंड यहाँ पे फ्रेंड उस तरह से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अगर आप अपना यहाँ से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे, जो भी डेट मंथ आपका आता है यहाँ पे इस तरह से एग्जांपल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, तो देख सकते हैं फ्रेंड आपके पास यहाँ पे और एक ऑप्शन खुल के आ जाता है कि यहाँ पे फ्रेंड देखने के लिए मिलता है आपको कि apply for both special teacher class nine to ten and class ten to nine to ten under education department. तो इनमें फ्रेंड आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, एक स्पेशल वाला और एक आपका जो कि जनरल एजुकेशन डिपार्टमेंट का आता है एक वो। तो आप फ्रेंड इस पर भी टिक करके जा सकते हैं और यहाँ से फ्रेंड आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, आप इनमें भी टिक कर सकते हैं कि आपको फ्रेंड क्लास टेन के लिए जो कि नौ से दस के लिए जाना है, जिसमें फ्रेंड आपका not for special school teacher education इसमें आपका एलिजिबल नहीं रहेगा, या फिर आप इनमें से जाना चाहते हैं तो आप इनको टिक करेंगे और आपको यहाँ पे फ्रेंड दोनों का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ से सब्जेक्ट बता सकते हैं कि आप किस सब्जेक्ट पे क्लिक करना चाहते हैं। तो जो फ्रेंड मल्टीपल के लिए एलिजिबल हैं, जैसे आपने दो तरह के आपके पास डिग्री है, बी टी एड सी टी एड है, तो आप उनमें से जा सकते हैं, या फिर अगर सिंगल है तो आप सिंगल आसान तरीके से जो कि अपना यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। आपका जो कि अगर डी एल एड है तो पेपर वन सेलेक्ट कर लेंगे, अगर बी एड है तो आप पेपर टू सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको क्वालिफिकेशन बताना कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको एड्रेस फिल करना है, लाइन वन टू थ्री देखने को मिल जाता है, प्रॉपर अपना एड्रेस फिल कर लेंगे, अपना स्टेट बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट बताएंगे, पिन कोड क्या है वो आपको यहाँ से फिल कर देना है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर परमानेंट एड्रेस आपका सेम है तो यहाँ पे सेम एस पे टिक कर देंगे, आपको सेम सेम कॉपी कर देना है। अगर अलग अलग है तो अलग अलग फिल करेंगे। उसके बाद इस वाले ऑप्शन को फ्रेंड आपको यहाँ पे यस रहने देना है, इसमें आपको किसी भी तरह का चेंजेस नहीं करना है। उसके बाद यहाँ से अपना ईमेल आईडी को फिल करेंगे, कंफर्म यहाँ पे ईमेल आईडी को फिल फिल करेंगे, वेरीफाई करेंगे, आपका वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, get OTP, get mobile OTP पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पे आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, सिंपली यहाँ पे ओटीपी डाल के फ्रेंड वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि कैप्चा डालना है, ओटीपी डाल देंगे, कैप्चा टाइप करेंगे और यहाँ पे सबमिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। सबमिट रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपसे कंफर्मेशन पूछेगा यस का, सिंपली यस कर देंगे। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ आगे। जैसे फ्रेंड सबमिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं तो आपका फ्रेंड यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सबमिट हो जाता है। फ्रेंड देख सकते हैं आपको इस तरह से आपका registration number, user ID, password आपको देखने के लिए फ्रेंड मिल जाता है। तो आपको फ्रेंड क्या करना है कि लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड आपको वापस यहीं पे आना है। फ्रेंड इस तरह से आपको जो कि यहाँ पे लॉगिन वेबसाइट पे फ्रेंड आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ से अपना यूजर नेम जो भी आपको फ्रेंड अभी मिला है वो यहाँ पे टाइप करेंगे और यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा डाल के लॉगिन पे क्लिक करेंगे आप। जैसे फ्रेंड आप लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद फ्रेंड आपके यहाँ पे सारा जानकारी देखने को फ्रेंड मिल जाता है। जो भी डिटेल्स आपने फिल किए हैं सभी को फ्रेंड अच्छे से मिलाना है। कहीं भी अगर आपको मिस्टेक लगता है तो आप यहाँ पे कैंसिल कर सकते हैं और यहाँ से फ्रेंड आपको पेमेंट करना है। तो आपको फ्रेंड मैं बता दूं अभी जो फ्रेंड वैकेंसी को लेकर के फ्रेंड नोटिफिकेशन वो अभी तक फ्रेंड नहीं आया है। मेरे हिसाब से फ्रेंड आपको एक दो दिन रुक करके फॉर्म को फिलअप करना है। जैसे आप अगर आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आपको पेमेंट फ्रेंड अभी रुक जाना है। अगर आप रजिस्ट्रेशन भी कर लेते हैं या अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं भी करते हैं तो भी फ्रेंड आपको एक दो दिन रुक जाना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड कैटेगरी वाइज आपको अगर पोस्ट देखने के लिए मिल जाता है किस कैटेगरी में कितना आपको सीट दिया गया है, किस लाइन को लेकर के, टीचर लाइन को लेकर के किसमें आपका कितना पोस्ट आने वाला है, क्योंकि फ्रेंड नब्बे हज़ार समथिंग वैकेंसी आने वाला है, जो कि अभी टोटल जो वैकेंसी है इससे जो दूसरा नोटिफिकेशन है फ्रेंड उसके अकॉर्डिंग आपको सत्तर हज़ार कुछ देखने के लिए मिलता है, बट नब्बे हज़ार समथिंग आपका वैकेंसी देखने के लिए मिलने वाला है। तो अगर आप रजिस्ट्रेशन भी कर लेते हैं फ्रेंड तो कोई दिक्कत नहीं, आप कैंसिल कर सकते हैं। अभी आपका कैंसिल का कोई भी पैसा यहाँ पे नहीं कटने वाला, लेकिन अगर पेमेंट करने के बाद आप फॉर्म को कैंसिल करते हैं तो आपका फ्रेंड पैसा बर्बाद हो जाता है। तो इसलिए फ्रेंड आपको कम से कम दो दिन तीन दिन रुक जाना है, उसके बाद ही फ्रेंड आप जो है कि यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे सेम तरीके से, उसके बाद पेमेंट करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। तो मैं फ्रेंड अभी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन इसका जो कि पेमेंट नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि जैसे फ्रेंड वैकेंसी नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद ही मैं इसका पेमेंट करके फॉर्म को कंटिन्यू करूंगा। क्योंकि फ्रेंड इनकेस हो सकता है कहीं मान लीजिए अगर वैकेंसी पोस्ट के अकॉर्डिंग आपको कुछ लगे कि नहीं आपने रजिस्ट्रेशन करने में गलती कर दिया क्वालिफिकेशन वगैरह या पोस्ट सेलेक्ट करने में, क्लास सेलेक्ट करने में, तो उसको फ्रेंड आप जो कि कैंसिल करके कर सकते हैं वापस से, तो आपका इसमें अभी जो कि पैसा नहीं कटेगा। लेकिन अगर आपको पेमेंट करना है तो सिंपली आप यहाँ पे click here to click here for payment वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। पेमेंट पे क्लिक करेंगे फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ से फ्रेंड प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है सिंपली, उसके बाद कंफर्म कर देंगे, ओके ओके पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फ्रेंड देख सकते हैं इस तरह से friend net banking, debit card, credit card का ऑप्शन आ जाता है। जो भी फ्रेंड इनमें से बेटर लगता है आप यहाँ पे सेलेक्ट करके या नेट बैंकिंग का जरिए या डेबिट कार्ड के जरिए जो भी पेमेंट लगता है यहाँ से पेमेंट करेंगे। दस सेकंड वेट करेंगे फ्रेंड, आपको फ्रेंड यहाँ पे जो कि पेमेंट का स्लिप देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे फ्रेंड आप जो कि पेमेंट करने के बाद वापस से सेम तरीके से लॉग इन करके कंटिन्यू कर सकते हैं कर सकते हैं फ्रेंड। तो मैं फ्रेंड इसका जो कि पार्ट टू वीडियो लेके आऊंगा, जिसमें फ्रेंड पेमेंट और फाइनल जो कि फोटो अपलोड, डॉक्यूमेंट्स अपलोड तक का प्रोसेस मैं दिखाने वाला हूँ। तो पार्ट टू के लिए फ्रेंड वेट करें। वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड एक लाइक करके बताएं, चैनल पर नहीं तो फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.